डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, ये क्लास सिक्स का सोशल साइंस बुक है, चैप्टर टेन, और ये हिस्ट्री का चैप्टर टेन है, theageofguptas। गुप्त काल के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। सबसे पहले गुप्त काल में चंद्रगुप्त फर्स्ट, प्रथम जिसको बोला जाता है चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्ता प्रथम फर्स्ट जो है, और इससे पहले मतलब इसका फाउंडेशन, फाउंडर कौन था, गुप्त वंश का संस्थापक किसने किया था, तो उसका नाम था Maharaja Shri Gupta was the founder of the Gupta dynasty. Gupta वंश का संस्थापक महाराजा श्री गुप्त थे। और उसके बाद चंद्रगुप्त वन आए, तो उनके समय काल को यहाँ पे दिखाया गया है। 320 एडी टू 335 एडी तक वो रहे और उन्होंने महाराजा धीराज का एक संबोधन दिया था सभी महाराज को, सभी महाराजा जो जितने भी राजा बने उन लोगों को महाराजा धीराज का टाइटल दिया गया था, the title of महाराजा धीराज। तो इस तरह से और कई जगहों पे वो जो है रूल कर रहे थे, मतलब शासन कर रहे थे। साउथ बिहार, प्रयाग जिसको इलाहाबाद अभी बोलते हैं, एंड साकेत जिसको अयोध्या और इसके आसपास का एरिया जो है उसको बोलते हैं। उसके बाद समुद्रगुप्त आए, यहाँ पे एक एक करके देख रहे हैं। समुद्रगुप्त दिया हुआ है और उसका शासनकाल जो है थर्टी फाइव के बाद से thirty five AD to three hundred seventy five AD का मतलब ईस्वी स्टार्ट हो गया था उस समय का, आफ्टर डेथ ईस्वी स्टार्ट हो गया था, ठीक है। तो ये सीधा चल रहा है, थर्टी फाइव से ये सीधा चल रहा है, क्योंकि अगर बिफोर क्राइस्ट बीसी रहता तो क्या होता है, उसमें उल्टा चलता है। उसके बाद समुद्रगुप्त के बाद जो है फिर कौन आया था, अ, समुद्रगुप्त का यहाँ पे शासन के बारे में दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे उन्हीं के बारे में दिया हुआ है। और यहाँ पे गुप्ता वंश का जो है, गुप्ता वंश का यहाँ पे एक पिक्चर दिखाया गया है, इतना एरिया में फैला हुआ था, जो ग्रीन कलर का जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये गुप्ता वंश का शासन इतना एरिया में फैला हुआ था। साउथ जो एरिया था वो दूसरे राजाओं के अधीन था, इस तरह से यहाँ पे दिखाया गया है। और आगे इसमें और इस वंश में जो है समुद्रगुप्त के बाद जो है चंद्रगुप्त टू, चंद्रगुप्त टू या फिर विक्रमादित्य जिसको हम लोग बोलते हैं, विक्रम संवत उनके द्वारा चलाया गया था। वो तीन सौ पचहत्तर ईस्वी से, तीन सौ पचहत्तर ईस्वी एडी से वे अपना शासन को चलाए और उनका मैरिज दिया गया है कुबेर नागा, ये नागा प्रिंसेस, एक नागा प्रिंसेस राजकुमारी थी, उसके साथ हुआ था। तो उनका जो साम्राज्य था उस समय, उस समय स्वर्ण युग कहा जाता है हिंदुस्तान का, काफ़ी लंबा चौड़ा उनका साम्राज्य था। और उनके समय में हमारा देश सोने की चिड़िया कहलाता था उनके समय में। तो उस समय जो है हमारा देश किसी का गुलाम नहीं बना था। और उस समय उनके समय में चंद्रगुप्त टू कह सकते हैं या विक्रमादित्य कह सकते हैं, दोनों एक ही नाम है। तो fa hien चाइनीज पिलग्रिम जो था उस समय हमारे देश में आया था, हमारे देश में घूमने के लिए, क्योंकि हमारा देश धर्म से बहुत ही प्रभावित कंट्री है एक। यहाँ पे धर्म के बारे में बहुत सारा चीज़ बतलाया जाता है और उसी से संबंधित वे बौद्ध धर्म पर रिसर्च करने के लिए इंडिया आए हुए थे। तो पूरा इंडिया वो घूमे और 14 इयर्स, 14 साल तक हमारे देश में रहे। उसके बाद जो है चंद्रगुप्त टू, मतलब विक्रमादित्य के बाद जो है उनका पुत्र, उनका बेटा जो है शासन में आ जाता है और उनका नाम है कुमार गुप्ता। कुमार गुप्ता मतलब कुमार गुप्त। और उनका शासन जो है चार सौ fifty eight, four hundred fifty eight A D से फोर हंड्रेड सिक्सटी सेवन तक चलता है। उसी समय जो है चाइनीज पिलग्रिम fa hien आया हुआ था, तो fa hien के बारे में यहाँ पे उनका पिक्चर दिया हुआ है और उनसे संबंधित कई बातें यहाँ पे दिया हुआ है। उन्होंने एक किताब लिखा था फोकोकी यहाँ पे, और उससे संबंधित आपको क्वेश्चन भी मिलेगा, इसीलिए नाम, बुक्स का नाम आप याद रख सकते हैं। और उस समय का अलग अलग जो राजा किस तरह का शासन करता था उससे संबंधित बातें यहाँ पे दिया हुआ है। उनके शासन में क्या चीज़ें होता था, जैसे कि महाराजा धीराज ये टाइटल लेकर आए, उसके बाद और भी चीज़ें हैं, उपरिका महाराजा, भक्तिज और विश्यापति, इस तरह से कई ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ पे पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा। फिर जो है यहाँ पे मैं बतला दूँ कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्पेशली शॉर्ट क्वेश्चन जितने हैं इसको इस चैप्टर में वो सारे मैं आप लोगों को करवा दे रहा हूँ। तो थोड़ा मैं आप लोगों को इस चैप्टर के बारे में बतला दे रहा हूँ ताकि आप लोग डिटेल से इसको पढ़ें और एक इंटरेस्टिंग कहानी की तरह आप इसे पढ़ सकें। तो यहाँ रिवाइवल ऑफ हिंदुज़्म, यहाँ पे हिंदू धर्म के बारे में बतलाया गया है। उसके बाद भक्ति कल्ट और रिलीजियस टॉलरेंस, यहाँ पे धर्म से संबंधित कई सारी बातें जिसमें से ये बतलाया गया है tolerance towards Buddhism and Jainism. तो कई सारे लोग जो है हिंदू धर्म के बाद बुद्ध, बौद्ध धर्म और जैन धर्म की ओर आकर्षित हुए। उसके बाद उस समय का व्यापार जो है किन किन देशों से चल रहा था इसके बारे में यहाँ पे डिटेल किया गया है। Trade and commerce, trade and commerce का मतलब होता है व्यापार के बारे में बतलाना। और यहाँ पे golden age of Indian history, तो ये समय जो था वो भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है, स्वर्ण काल कहा जाता है, इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है golden age of Indian history. उसके बाद लिटरेचर, लिटरेचर में आपका, अ, साहित्य जिसे कहा जाता है हिंदी में, या उस समय जो है संस्कृत काफ़ी चलता था, तो उस समय कालिदास जो है वो काफ़ी फेमस था और काफ़ी एक नॉलेजिस्ट पर्सन थे कालिदास। उनके बारे में आप और भी चीज़ें पढ़ेंगे। वो अधिकतर जो है हिंदी नहीं, अधिकतर वो जो है संस्कृत में लिखा करते थे। तो उनका एक बहुत ही famous play, his play Abhijnana Shakuntalam, ये जो है बहुत ही फेमस मास्टरपीस, मतलब बहुत प्रसिद्ध, बहुत विख्यात ऑफ संस्कृत लिटरेचर, संस्कृत लिटरेचर का ये बहुत ही विख्यात प्ले था, नाटक था। उसके बाद पंचतंत्र में भी कहानियाँ कई सारा है जिसको विष्णु शर्मा ने लिखा था। यहाँ पे संभव हो कि आपको क्वेश्चन इस तरह से आपको मिले, इसीलिए इन सारी चीज़ों को ठीक ढंग से आप लोग चैप्टर में पढ़ लें। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है साइंस के बारे में, तो साइंस उस समय क्या था, यहाँ पे एक पिलर दिखाया गया है। इस पिलर को जब लगाया गया था तो फिर यहाँ पे the Gupta coin shows the skill of the metal workers The iron pillar near Qutub Minar belongs to the reign of Chandragupta two. Chandragupta two से ये संबंधित, मतलब विक्रमादित्य से संबंधित है। उन्होंने इसे बनवाया था और इसकी खासियत यह है कि हज़ारों साल से ये खड़ा है, लेकिन इसमें रस्ट नहीं हुआ, मतलब कहने का मतलब जंग नहीं लगा। कोई भी ऐसा लोहा अगर हम रख देते हैं तो निश्चित रूप से जंग लग के ख़त्म हो जाएगा, लेकिन इतने सालों से रखने के बावजूद भी ये जंग नहीं लग रहा है। इसके पीछे क्या कारण है अभी तक लोगों को पता नहीं चला है। उसके बाद आर्ट एंड आर्किटेक्चर, यहाँ पे आर्ट के बारे में, कला के बारे में बतलाया गया है, या फिर उस समय जो बड़े-बड़े बिल्डिंग या मंदिर बना करते थे तो उसका किस तरह से निर्माण हुआ और किस तरह का आर्किटेक्चर वास्तुकार थे उस समय। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस सारे मंदिर जो है इतने भव्य मंदिर बने हुए हैं। दसवत्रा टेम्पल है ये, और ये टेम्पल जो है दसवत्रा टेम्पल कह सकते हैं या विष्णु टेम्पल इसी को कहा जाता है। एट देवगढ़, देवगढ़ में है, नियर झांसी। झांसी मतलब आपका समझ लीजिए कि उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। झांसी में ये मंदिर आपको मिलेगा। और इस तरह का केव बना हुआ है, अजंता केव गुफा, जहाँ पे बहुत सारे मन-, बहुत सारे पत्थर की मूर्तियाँ हैं, उसको नक्काशी किया गया है, पेंटिंग्स है। ऐसा लगता है कि जैसे कि मतलब अभी अभी ज़्यादा दिनों का पेंटिंग नहीं है, नया नया पेंटिंग बना हुआ है, उस तरह से देखने से लगता है। यहाँ पे एक पिक्चर यहाँ पे दिखाया गया है विष्णु भगवान का। उसके बाद Indian culture in South East Asia, तो साउथ ईस्ट एशिया से संबंधित तो Buddhist Hinduism missionary followed by merchant, तो बहुत सारे लोग जो है वो बौद्ध धर्म को मानने लगे थे, अपनाने लगे थे। इस तरह से बौद्ध धर्म हमारे देश में फैला और अनेक देशों में भी फैलता गया। यहाँ पे चैप्टर समाप्त हो गया। यहाँ इस लेसन का, इस चैप्टर का समरी दिया हुआ है। तो यहाँ पे समुद्रगुप्त हो गया, चंद्रगुप्त टू हो गया, उसके बाद fa hien, account of India, fa hien यहाँ पे आया और कहाँ कहाँ पे घूमा उसके बारे में दिया हुआ है। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ किंगडम, साम्राज्य का शासन किस तरह से चल रहा था, और उसके बाद रिलीजियस कंडीशन, धार्मिक चर्चा के बारे में दिया हुआ है, ट्रेड एंड कॉमर्स और व्यापार के बारे में, फिर golden age of Indian history, तो ये हमारे भारतीय इतिहास का ये स्वर्ण युग था। अब यहाँ पे समाप्त हो गया है चैप्टर। तो यहाँ से ये एमसीक्यू क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। Among the Gupta rulers whose conquests and achievements are given in the Allahabad pillar inscription, तो किन से संबंधित है Allahabad inscription, pillar inscription? Pillar में जो है शिलालेख मतलब पत्थरों में लिखवाया करते थे, तो उन संबंधित है समुद्रगुप्त से, ठीक है, समुद्रगुप्त से संबंधित है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है which Gupta ruler defeated the Saka steppes and ended the Saka rule from India. Saka rule यहाँ पे चलता था इंडिया में, तो उसको किस गुप्त रूलर ने, गुप्ता रूलर ने उसको समाप्त किया, ठीक है। तो इसका आंसर जो है चंद्रगुप्त टू, मतलब है कि विक्रमादित्य के बारे में बतला रहा है कि विक्रमादित्य ने, चंद्रगुप्त टू ने उसको समाप्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, the court of Chandragupta two had nine literary gems known as Navratna, who was the most brilliant of them all. तो उनके दरबार में, विक्रमादित्य के दरबार में नौ रत्न हुआ करते थे, जिसमें से कौन सबसे अधिक बुद्धिमान थे? तो कालिदास जो थे वो बहुत ही इस, मतलब उन सभी से बुद्धिमान थे कालिदास। Who was Aryabhata, तो आर्यभट्टा कौन थे? एन एस्ट्रोनॉमर एंड मैथमेटिशियन, एक ज्योतिष थे और एक गणितज्ञ थे।
गणित की विद्या उन्हें आती थी और एस्ट्रोनॉमर और ज्योतिष विद्या भी आती थी। The Dashavatara temple, Vishnu temple is situated at, कहाँ पे है? Deogarh near Jhansi. During the age of the Guptas which of the following became the good ports to handle trade with the Asian countries? इसका आंसर हो गया ताम्रलिप्ति एंड भरूच। यहाँ पे ये मुख्य पोर्ट थे उस समय का। उसके बाद आ गया यहाँ पे match the following. Author of Panchatantra, तो कोई शर्मा था, विष्णु शर्मा, ये हो गया। इंडियन नेपोलियन, इंडियन नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को ही इंडियन नेपोलियन कहा जाता है। A province of the Gupta empire, तो इसका हो जाएगा एफ नंबर भक्ति। ऑथर ऑफ फोकोकी जो बतलाया था मैंने कि इसको याद रखना है, किताब किसने लिखा है, तो fa hien ने लिखा है, fa hien. विक्रमादित्य, तो विक्रमादित्य को ही चंद्रगुप्त टू कहा जाता है। उसके बाद आयरन पिलर, आयरन पिलर संबंधित है समुद्रगुप्त से। समुद्रगुप्त ने आयरन पिलर पे कई सारे इंस्क्रिप्शन करवाए थे। और इसका, इसका ये शॉर्ट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर मैं आगे आप लोगों को दे दे रहा हूँ। ये लॉन्ग क्वेश्चन जो कि पाँच है, इसका आंसर जो है आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। और यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन है, इसका आंसर मैं आप लोगों को दे दे रहा हूँ, लेकिन इससे पहले एक शॉर्ट क्वेश्चन और लास्ट में रहता है, ठीक है, तो उसका आंसर भी मैं इसमें दे ही दे रहा हूँ, ताकि जो है सिर्फ ये क्वेश्चन बच जाएगा और इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे है और जिसमें हु एम आई, यहाँ पे पूछा जाता है कि मैं कौन हूँ। फर्स्ट में दिया हुआ है I am the founder of Gupta dynasty, मैंने गुप्त वंश का स्थापना किया। I am, मैं हूँ महाराजा श्री गुप्ता, यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा Maharaja Shri Gupta. I am called the Napoleon of India, मैं भारत का नेपोलियन कहा जाता हूँ, मैं हूँ समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त है। I am the Chinese traveller who stayed in Pataliputra for three years. I am fa hien, कि मैं चाइनीज यात्री हूँ जो तीन साल तक पाटलिपुत्र में रुका था, तो उसका नाम fa hien है। I am the first Gupta ruler to adopt the title of Maharaja Dhiraj, कि मैं प्रथम गुप्त शासक हूँ जिन्होंने महाराजा धीराज का टाइटल रखा। I am, तो मैं हूँ Chandragupta one first. I succeeded Kumaragupta. I am, तो इसका आंसर हो जाएगा स्कंद गुप्ता। तो यहाँ पे इस चीज़ को मैंने बतलाना भूल गया था, यहाँ पे मैं आप लोगों को बतलाता हूँ कि अंतिम शासक जो है गुप्त डायनेस्टी का अंतिम शासक स्कंद गुप्त ही था। यहाँ पे सक्सेसर, जहाँ पे मैंने बतलाया था सक्सेसर ऑफ चंद्रगुप्ता टू, तो इसका बेटा जो था Kumar Gupta succeeded his father, तो अपने पिता को जीतकर वो राजा बन गया था कुमार गुप्ता, लेकिन वो अधिक समय तक नहीं रहा। तो Kumar Gupta was followed by Skanda Gupta, तो उसके बाद जो है उसका बेटा राजा बन गया स्कंद गुप्ता। और वो defeated the Huns in fierce battle in 458 AD, मतलब 458 ईस्वी में उसने किसको हराया था? हुन्स लोगों को हराया था। तो इससे संबंधित और हिंदी में जो है आपको क्लास फोर का, क्लास फोर का हिस्ट्री जो है उसमें दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ तो दिया है ही, इसको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। और आगे जो है क्वेश्चन, जो शॉर्ट क्वेश्चन है, तो चलिए मैं आप लोगों को शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर जो है एक ही साथ दे देता हूँ। यहाँ सिक्स क्वेश्चन है, चलिए सॉल्व करते हैं इसको। यह है चैप्टर 10 का short question answer. Who was the founder of the Gupta dynasty? Maharaja Sri Gupta was the founder of the Gupta dynasty. What is Prashasti? Who wrote the Prayag Prashasti? In the Allahabad pillar inscription is known as the Prashasti. Poet Harisena wrote the Prayag Prashasti in Sanskrit. Who was fa hien? Name any two places he visited. Fa hien was a Chinese pilgrim. He visited Mathura, Kashi and many more places in India. Which Gupta ruler defeated the Hunas? Skandagupta was the ruler who defeated the Hunas. Name one play written by Kalidasa. Abhijnana Shakuntalam. Last question है यहाँ पे, question number 6. Mention any two achievements of the imperial Guptas in the fields of art and architecture. The Dasavatra temple at Deogarh is an example of high quality architecture. There are caves at Ajanta wall paintings looking as if recently done. तो यहाँ पे, यहाँ पे यह शॉर्ट क्वेश्चन आंसर समाप्त हो गया है और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे। तो उसको बनाने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।